Hi guys, welcome to Sarkar traders. Sarkar traders के अंदर मैं कौशिक सरकार आपके साथ next day Nifty bank Nifty prediction. जैसे आपने देखा है लास्ट टाइम पे मार्केट के ऊपर एक बड़ी हलचल मचता हुआ दिखाई दिया है और BANK NIFTY का चार्ट को एक फुल्ली बियरिश मोड पे लाके खड़ा किया है। बट ध्यान दीजिए, फुल्ली बियरिश मोड पे खड़ा किया है, बट जहां से थोड़ी सी रिकवरी हुआ ना, जहां से थोड़ी सी रिकवरी यानी कि क्लोजिंग बेसिस पे अगर देखा जाए तो इसका जो रिकवरी होता हुआ दिखाई दिया है, यहाँ पे हमें प्रीवियस एक लो दिख रहा है। कहाँ पे ना हम देख रहे हैं ट्वेंटी नाइन्थ इलेवन टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, इसका जो लो बनाया था इसी सेम पॉइंट का लो को सपोर्ट थोड़ी सी लेता हुआ दिखाई दिया। अब आगे मार्केट देखिए, मैं हमेशा बोलता हूँ मैं ओवरनाइट में बिल्कुल नहीं बिलीव करता हूँ, मैं ओवरनाइट बिल्कुल नहीं करता हूँ, ना ही मैं ओवरनाइट आप लोगों को करने देता हूँ। ओके, मुझे इंटरडे के अंदर खुले आंखों में ट्रेडिंग करना है और जो मुझे एनालिसिस पास होगा उसी के अकॉर्डिंग मैं ट्रेडिंग करूँगा। ठीक है, ये मेरा उसूल रहता है। तो यहाँ पे आज का दिन पे भी हमारा प्रीमियम ग्रुप में ह्यूज प्रॉफिट कराए हैं एंड आपका जो फ्री टेलीग्राम चैनल है यहाँ पे भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट आपको दिलाए हैं। अब देखिए कल के सेशन पे हमने निफ्टी का क्या सपोर्ट आपको दिया था, तो निफ्टी का क्लियर बताया था कि फर्स्ट सपोर्ट जा रहा है sixteen five forty six, sixteen thousand five hundred forty six, sixteen thousand six hundred twenty के ऊपर हमने कॉल साइड में रहना है, साथ ही साथ 16,735 हमारा रेजिस्टेंस रहेगा। और मार्केट आज ऐसी ही होता हुआ दिखाई दिया, इसको अकॉर्डिंग हमने आपको कॉल भी दिया था कि मार्केट जैसी ही 16,550 के करीब से एक ग्रीन कैंडल बनाना शुरू किया, हमने उस टाइम पे आपको कॉल ऑप्शन दिया। ओके, पहले हमने पुट ऑप्शन दिया, उसमें भी आपको प्रॉफिट जनरेट हुआ, बाद में हमने कॉल ऑप्शन दिया, उसमें ह्यूज प्रॉफिट जनरेट होता हुआ दिखाई दिया और साथ में BANK NIFTY का भी कॉल प्रोवाइड किया। ओवरऑल जो हमारा परफॉर्मेंस रहा है वो आपका सामने ये रहा है। तो चलिए अभी देखते हैं ये छोटी टाइम फ्रेम के साथ मार्केट ने किस तरीके से बिहेव किया आज। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं BANK NIFTY का सजेस्ट करूंगा। तो निफ्टी बहुत ही क्लियर, देखो यहाँ पे कुछ भी यूज़ मत कीजिए, कुछ भी थ्योरी मत यूज़ कीजिए, आपको क्लियर दिखाई दे रहा है कल का लो के पास आया, ग्रीन कैंडल बनाया, फाइव मिनट का चार्ट। हमेशा बोलता हूँ निफ्टी एंड BANK NIFTY को अगर वॉच करना है फाइव मिनट का चार्ट हमने वॉच करना है, तो फाइव मिनट का चार्ट सामने आपको मैं ला रहा हूँ। ओके, और यहाँ पे क्लियर क्या देख पा रहे हैं, लो बनाया सुबह के सेशन पे मार्केट, दो जी कैंडल बनाया, यहाँ से जब डाउन आ रहा था हमने पुट पोजीशन कैरी किया, तुरंत ही हमारा को टारगेट मिला फिफ्टीन मिनट के अंदर। और जब यहाँ से हमें को पॉजिटिव सिग्नल मिल रहा है इस सपोर्ट से, तो हमने यहाँ पे कॉल ऑप्शन कैरी किया। फर्स्ट ऑफ ऑल हमने टारगेट टेन पॉइंट का दिया था और एक सौ पाँच के बाद, एक सौ पाँच के बाद बड़ा मूव दे सकता है, ये हमने लिखा था सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड कॉल के ऊपर। आप लोग हमारा टेलीग्राम चैनल पे है तो उसे ऑब्जर्व जरूर किए होंगे, अगर नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप ज्वाइन हो जाइए। उसके बाद हमारे को एक कॉल जाता हुआ दिखाई देता है एक सौ पचास तक, एक सौ पाँच, वन जीरो फाइव से लेकर वन फाइव जीरो तक ये हाई जाता हुआ हमें दिखाई दिया था। ओके, तो लिमिटेड ट्रेड लेता हूं और लिमिटेड ट्रेड कराता हूं आप लोगों को। और कल के लिए सिचुएशन बहुत ही क्लियर है, बहुत ही क्लियर है। देखो आप अगर कॉल या पुट पोजीशन लिए तो उसका कोई क्लियर सोल्यूशन मैं नहीं दूंगा, क्लियर बता रहा हूं, क्लियर सोल्यूशन मैं नहीं दूंगा, चाहे आपको बुरा लगे या अच्छा लगे, ठीक है। बट सामने जीडीपी ग्रोथ का आंकड़ा थोड़ी देर बाद हमारे सामने प्रेजेंट होने वाले हैं, उसमें पूरा मार्केट डिपेंड करेगा, पूरा मार्केट उसमें डिपेंड करेगा। अगर आपका नसीब अच्छा है, यानी कि आप यहाँ पर लॉटरी काट के चले हैं, क्या काट के चले हैं, लॉटरी काट के चले हैं, ठीक है। मैं क्लियर बताता हूँ, आप लॉटरी काट के चले हैं। अगर जीडीपी ग्रोथ रिजल्ट खराब आया तो मार्केट गैप डाउन होगा, जीडीपी रिजल्ट अच्छा आया तो मार्केट गैप अप होगा। अब गैप अप या गैप डाउन के बीच में कहाँ पे आप इंटरडे का सही सिनारीज आपको मिलेगा और सही लेवल आपको मिलेगा, ये मैं आपसे डिस्कस जरूर करूंगा। ओके, चलिए, तो यहाँ पे देखिए 16,600 के ऊपर मार्केट आएगा, सस्टेन होगा, तो इसके ऊपर मेरा कॉल साइड का क्लियर व्यू रहेगा। फर्स्ट ऑफ रेजिस्टेंस जो मार्केट फेस करेगा, देखो जो है ना, जो पहले सपोर्ट बन जाता है वही लेवल बाद में क्या हो जाता है, रेजिस्टेंस बन जाता है, ये आपको को पता होगा जरूर, है ना। तो यहाँ पे जो कल का सेशन का जो रेजिस्टेंस मुझे लग रहा है 16,600 के ऊपर, 16,665, क्लियर लिख लीजिए जो मैं फिगर दे रहा हूँ। डेटा प्रिडिक्शन जब मैं किया हूं तो डेटा प्रिडिक्शन के अकॉर्डिंग भी आपको हमारे TELEGRAM CHANNEL पे ऑलरेडी मैं पोस्ट कर दिया हूं क्या क्या सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पॉइंट बन रहा है। तो जो टेक्निकल रेजिस्टेंस सपोर्ट बन रहा है वो जा रहा है 16,665, जब 16,600 लेवल से ऊपर मार्केट चलेगा। अदरवाइज लो लेवल क्या देख पा रहे हैं, 16,550 से नीचे मार्केट अगर चलना शुरू हुआ तो यहाँ से आपको शार्प डाउन साइड मिलेगा। सिर्फ 2-3 मिनट का वेट कीजिए, मॉर्निंग का 2-4 मिनट का वेट कीजिएगा, 2-4 मिनट का लो ब्रेक कर दिया, पुट साइड में चलो, अगर ऐसी जगह पे ओपन होता है तो ओके। बट अगर, अ, जीडीपी ग्रोथ रिजल्ट अच्छा आता है तो इसका करीब रिजल्ट ओपन होता है फर्स्ट रेजिस्टेंस, या फिर बहुत अच्छा रिजल्ट आया और 16,700 को ब्रेक कर दिया मार्केट, क्लियर है। अगर इसे ब्रेक कर दिया है तो क्या होगा, एक शार्प मूवमेंट आपको 16,800 तक जाता हुआ क्लियर कट दिखाई देगा, क्लियर कट। यहाँ पे कोई कंजूसी नहीं करना आप लोग प्रॉफिट बुक करने में, ओके। चलिए, तो, अ, BANKNIFTY देखो कल का सेशन में भी मैं BANKNIFTY का ऑन डे का ग्राफ से मैं आपको बताया था कि BANKNIFTY क्या क्या है, मार्केट को चलने नहीं दिया और एक तेजी के बाद BANKNIFTY एक बियरिश पैटर्न बनाया है और उसी बियरिश पैटर्न का एग्जाम देता हुआ आज BANKNIFTY दिया है, जो कि मॉर्निंग सेशन पे थोड़ी थोड़ी डाउन साइड चल रहा था, बाद में एक फुल्ली बियरिश कैंडल बनता हुआ दिखाई दिया। सिर्फ एक ही सपोर्ट हमारे को बचा हुआ है जो आज का लो है। अगर इससे नीचे मार्केट ओपनिंग होगा तो मार्केट में और बड़ी गिरावट आएगा BANKNIFTY के ऊपर, कम से कम 500 पॉइंट तो आप मान लीजिए, ठीक है। 35,300 से नीचे मार्केट चलेगा तो मैं यहाँ से 500 का पॉइंट तो देख पा रहा हूँ।
क्लियर कट टेक्निकल है, क्लियर कट एनालिसिस है। मार्केट के अंदर पिन पॉइंट में हमें इंटरडे प्रॉफिट निकालने का मकसद लेके चलना चाहिए। हो गया। अब देखो बड़ा मोमेंटम आएगा मार्केट में, क्या बड़ा मोमेंटम मार्केट में आएगा ये मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं, बट कौन सी साइड में आएगा ये मैं छोड़ रहा हूं जीडीपी ग्रोथ रिजल्ट के ऊपर। दो दिन मार्केट एक रेंज पे चला है, खास करके निफ्टी दो दिन मार्केट एक रेंज पे चला है, तो इसके बाद तो मार्केट में बड़ा मूव बनता ही बनता है, है ना। तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं जो जिनको पास इतनी सी टेक्निकल है, जो हमारा वीडियो को हर रोज़ फॉलो करते होंगे, उनको तो ये क्लियर हो गया है BANK NIFTY का चाल। आपने लिया था प्रॉफिट, अगर इस टेक्निकल के अकॉर्डिंग आपने प्रॉफिट लिए हैं तो कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है, जरूर कमेंट सेक्शन में आप बताइएगा कि दोपहर के बाद यानी कि तीन बजे के बाद जो मार्केट में मूव आया है, इस मूव को हमने प्रॉफिट लिए हैं। ओके, अब मॉर्निंग पे अगर मार्केट थोड़ा सा पॉजिटिव ओपन होता है तो मैंने यहाँ पे लेवल आपको दे चुका हूँ और लेवल पे मैं बता चुका हूँ कि thirty five thousand five hundred fifty, thirty five thousand five hundred fifty ये आपको पिवोट लाइन रहेगा, 35,816 ये आपको फर्स्टली रेजिस्टेंस रहेगा, सेकंड रेजिस्टेंस 36,145। तीनों लेवल मैं यहाँ पे मेंशन कर चुका हूँ। और 35,550 के बाद अगर मार्केट डाउन हो जाता है 35,220 एंड thirty four hundred nine thirty four thousand nine hundred fifty nine, thirty four thousand nine hundred fifty nine ये मैं लेवल यहाँ पे लिख कर देता हूँ, अगर इस छोटी फिगर आपको समझ में नहीं आ रहा है। पी लेवल बन जाएगा आपको 35,552, आपको आर वन लेवल बन जाएगा 35,816, आपको एस वन लेवल बन जाएगा 35,223 एंड एस टू लेवल बन जाएगा 34,359। अब देखो मार्केट अगर ज़्यादा गैप डाउन होता है, ठीक है, मार्केट अगर ज़्यादा गैप डाउन होता है, इसका करीब आ जाता है, तो यहाँ पे आपको थोड़ी सी टाइम के लिए बाइंग अपॉर्चुनिटी का मौका ढूंढना है, बट थोड़ी सी मल्टीपल कंफर्मेशन लेने के बाद अगर आपके पास मल्टीपल कंफर्मेशन नहीं है तो आपका ट्रेड सही नहीं बनेगा। ओके, यहाँ से अगर पॉजिटिवनेस बनना शुरू होता है तो यहाँ से ये 35,200 नियर अबाउट कितने पॉइंट जा रहा है, सॉरी गाइस ये जो लेवल है ये 959, 959। ओके, तो यहाँ से जो पॉजिटिवनेस जा रहा है ये कितना जा रहा है, नियर अबाउट 300 पॉइंट। तो इसके ऊपर जरूर ध्यान दीजिएगा। मार्केट अगर गैप डाउन ओपन होके एक जगह पे रुक जाता है और बाद में जब उस रेंज को ब्रेक करेगा, ध्यान से सुनिए मैं क्या बता रहा हूँ, किस तरीके से सिनारी आपको बना के दे रहा हूँ, ठीक है। ये मार्केट की क्लोजिंग है। अब देखो फुल्ली डिपेंड कर रहा है कल वन वे मोमेंटम का। कोई यहाँ पे दो दिन जो मार्केट एक रेंज पे घुमा है ऐसे कोई रेंज नहीं मिलेगा आपको, वन वे मोमेंटम मिलेगा। अब one way momentum clearly GDP, GDP result के ऊपर डिपेंड कर रहा है कि मार्केट किस तरफ जाएगा। ओके, अगर गैप डाउन ज़्यादा हो जाता है तो गैप डाउन होने के बाद मार्केट थोड़ा सा रुकने का कोशिश करता है। अगर ऐसे रेंज पे फंस जाता है तो रेंज को आप प्लॉटिंग कर लीजिए, रेंज को ब्रेक होगा तभी आप बाइंग साइड में रहो।
इससे ज़्यादा बोलने की जरूरत है। जो स्टॉक TRADERS है उनके लिए मैं क्लियर बताऊंगा, अगर मार्केट में बड़ी गिरावट नहीं आता है क्लियरली आप वॉच लिस्ट में रखिए भारती एयरटेल एंड हिंडाल्को, हिंडाल्को एंड भारती एयरटेल, इन दोनों को आप क्लियरली वॉच लिस्ट में रखिए। कल अगर थोड़ी सी पॉजिटिव और बनना शुरू हो जाता है, यानी कि आज का हाई को ब्रेक करता है ये दोनों स्टॉक, आप इसका कॉल ऑप्शन लेके भी इंटरडे में अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। डन। अब चले OPTION CHAIN में। OPTION CHAIN NIFTY का क्या सिनारीज अभी फिलहाल लास्ट सिचुएशन में दिखाई दे रहा है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे चेंजमेंट, यहाँ बहुत ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट के अंदर चेंजिंग नहीं दिख रहा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा चेंज इन ओपन इंटरेस्ट में हमें चेंजिंग नहीं दिख रहा है, but implied volatility put side में, इंप्लाइड वॉलेटिलिटी पुट साइड में बहुत ज़्यादा हुआ। बिकॉज क्या कारण है कि मार्केट का लास्ट सेशन पे हमने क्लियर देखे हैं कि मार्केट एक ह्यूज गिरावट आया है, ताकि लोग थर्टी, अ, सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे ट्रेडिंग किए हैं, सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पे ट्रेडिंग किए हैं, हर एक पुट साइड के लेवल पे दबा के ट्रेडिंग किए हैं और सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का कॉल के ऊपर थोड़ी बहुत ट्रेडिंग लोगों ने किए हैं। ओके, तो पिक्चर क्लियर है आपके सामने, कोई कंफ्यूज नहीं होना चाहिए यहाँ पे जब मार्केट के ऊपर हमने कल का दिन में क्या करना चाहिए। लास्ट ऑफ ऑल मैं क्लियरली ये बता रहा हूँ, जीडीपी ग्रोथ का रिजल्ट आने दीजिए। ग्लोबल मार्केट से बहुत क्लियर संकेत नहीं है, रात को ग्लोबल मार्केट ओपन हो जाएगा। अब ग्लोबल मार्केट, अ, जो हमें दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपको कुछ मार्केट थोड़ी सी पॉजिटिव साइड में है, कुछ मार्केट नेगेटिव साइड में है। ओवरऑल मिला के, हम्म, बहुत ज़्यादा क्लियर सिग्नल ग्लोबल मार्केट से हमें आता हुआ नहीं दिख रहा है। ओके, तो आई होप, अ, मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि ये जो सीरीज है, ये वीडियो है, साथ में मॉर्निंग एट फिफ्टी का जो मॉर्निंग अपडेट है ये आपको काफ़ी काम आ रहा होगा। अगर काम आ रहा है तो दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा और वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक बटन और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। अच्छा नहीं लग रहा है कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि आप हमारा वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत।